ये मत सोचो कि एक महीने में या एक साल में क्या हो सकता है, बल्कि ये सोचो 24 घंटे में क्या हो सकता है। स्वागत करता हूँ आपका अपने ही YouTube channel I love student sumit kumar। मैंने ये लाइनें आपको शुरुआत में क्यों बताई, क्योंकि आप लोगों का बोर्ड एग्जाम नज़दीक है, जल्द ही आपके पेपर शुरू होने वाले हैं। 18 से आपका पेपर है और आप आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करो, पढ़ाई करो, मेहनत करो, जो कुछ भी अभी तक पढ़ा है उसको दोबारा से रिपीट करो। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Bhojsydarym संस्कृत क्लास ट्वेल्थ, ठीक है। इसका मैं आपको हिंदी अनुवाद बताऊंगा। ये आपका बोर्ड एग्जाम में 7 नंबर का पूछा जाता है, जो कि आपको 2 नंबर संदर्भ के दिए जाते हैं और 5 नंबर हिंदी अनुवाद के दिए जाते हैं। टोटल आपका 7 नंबर होता है। इसमें मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि आपको प्रत्येक पैराग्राफ की Bhojsydarym के पैराग्राफ का संदर्भ किस तरीके से लिखना और हिंदी अनुवाद किस तरीके से लिखना है, क्या इसका अर्थ होता है, तभी आप इसमें 7 नंबर पाओगे, अन्यथा आपका नंबर काट लिया जाएगा, ठीक है। संदर्भ और हिंदी अनुवाद, तभी आपको 7 नंबर दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं इस आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं इस पैराग्राफ और भी पैराग्राफ Bhojsydarym के हिंदी अनुवाद। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पहला पैराग्राफ दिया गया है। अयलाज्या नुच्चय पथि वचन मा कर्ण्य गृहिणी शिशो करणो इत्यांत सुपिहितवती दीन वंदना मयि क्षीणोपाये यद क्रंतम दृश्वाश्रुबहुले तदंताशल्यम मे त्वमसि पुनरुद्धर्तुमुचिता। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको हिंदी अनुवाद किस तरीके से करना है बिल्कुल मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स पहले आपको 2 नंबर जो संदर्भ पूछा जाता है उसको मैं बताऊंगा, ठीक है। संदर्भ में क्या होता है, किस तरीके से आपको लिखना है। प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत दीर्घदर्शिका, ठीक है, ये क्या है, हमारा एक श्लोक है, तभी यहाँ पर हमें क्या लिखना है, श्लोक। अगर ये पाठ होता, मतलब महामना, मालवीय, पंचशील सिद्धांता इत्यादि कोई भी पाठ होता तो उसे हम क्या लिखते, प्रस्तुत पद्यांश खंड हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दीर्घदर्शिका के जो पाठ होता वही नाम लिखते। और यहाँ पर क्या है, प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के दीर्घदर्शिका के Bhojsydarym नामक पाठ से लिया गया है। और इसमें लेखक कोई कभी होता नहीं है तो हमें वो नहीं लिखना होता है। तो सिर्फ यहाँ पर इसी तरीके से आपको संदर्भ लिखना होता है, जो कि आपका 2 नंबर का होता है। मैंने पाठ और श्लोकों की वीडियो अपलोड कर दी है, अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप उन्हें एक एक करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब हम आपको बताएंगे हिंदी अनुवाद। देखिए, अयम।
यहाँ पर लिखा गया है, अये लाजानुच्चय पति बचन मा कर्ण्यम गृहिणी शिशो कर्णौ एत्यांत सुपहितवती दीन वंदना दीन वंदना, ठीक है। तो यहाँ पर इसका अर्थ होगा मेरी दीनमुख पत्नी ने, यानी पथ में, अये मतलब अरे, लाजानुच्चय पति बचना कार्मण्य बचनाम कर्णे गृहिणी, अरे खिले ले लो, ऐसे उच्च स्वर को सुनकर बच्चों के, यानी शिशु मतलब बच्चों, कर्णों मतलब कान, बच्चों के कानों को इतन, इतनात मतलब इतन पूर्वक, सुपहितवती दीन बदना यानी इतन पूर्वक बंद कर दिया, यानी मेरी दीनमुख पत्नी ने पथ में कहा अरे खीले ले लो, ऐसे उच्च स्वर को सुनकर। बच्चों के कानों को यतन पूर्वक बंद कर दिया। मई छीड़ो पाए यद क्रंतम दृश्याबहुले तदंता शल्यम में तोमसी पुनरुद्धर्तु मुचिता। तो यहाँ पर उसके आगे आपका अर्थ क्या हो जाएगा, और मुझ साधहीन पर जो आश्रुपूर्ति दृष्टि डाली, ठीक है, जो आश्रुपूर्ति दृष्टि डाली, दृश्य बहुबले, यहाँ पर इसका अर्थ हो जाएगा दृष्टि डाली। उसके बाद मेरे हृदय में तदंता शल्यम में तोमसी पुनरु पुनरुद्धर्तु मुचिता, मेरे हृदय में चुभे उस कांटे को, यानी अर्थात यहाँ पर कहने का अर्थ है कि जो दुख भरी दृष्टि में मेरे हृदय में कांटे की तरह चुभ गई, उसको निकालने में आप ही समर्थ हैं। तो यहाँ पर इसी तरीके से आपको हिंदी अनुवाद इसका लिखना है कि यहाँ पर इसका लिखना है, मेरी दिनमुख पत्नी ने यानी पथ में अरे खीले ले लो, ऐसे उच्च स्वर को सुनकर बच्चों के कानों को यतन पूर्वक बंद कर दिया, ठीक है। और मुझ साधहीन, और मुझ साधहीन पर जो आश्रुपूर्ति दृष्टि डाली, मेरे हृदय में चुभे, मेरे हृदय में चुभे उस कांटे को, यानी अर्थात यहाँ पर कहने का अर्थ क्या है कि दुख भरी दृष्टि मेरे हृदय में कांटे की तरह चुभ गई, उसको निकालने में आप ही समर्थ हैं। इस तरीके से आपको इसका हिंदी अनुवाद लिखना। उसके बाद अगला पैराग्राफ दिया गया है, अर्धदान वैवृड्या गिरिज्या या प्रत्यम शिवास्याहतम देवेंतम जगतीतले पुरहराभावे समुन्मीलति गंगाया संगर मंबर संगर मंबर शशिकला नागाधिपा क्षामतलम सर्वज्ञत्वमधिस्वत्वामगतम त्वाम मा तु भिक्षाटनम, ठीक है। तो यहाँ पर आपको संदर्भ उसी तरीके से लिखना है। प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत दीर्घदर्शिका के Bhojsydarym पाठ से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पर इसका अर्थ समझते हैं, आइए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है कि अर्धदान दानव वैरिणा गिरिजापर्त्यम शिवस्य हात्यम, यानी शिव का आधा भाग दानव दानव वैरिणा यानी दानव वैरी, अर्थात यानी विष्णु ने और आधा पार्वती ने ले लिया, यानी जो शिव का आधा भाग है वो किसने ले लिया? विष्णु ने और पार्वती ने ले लिया। वही यहाँ पर क्या है, शिव शिवस्य हात्यम यानी शिव का आधा भाग, अर्ध मतलब आधा, दानव वैरिणा गिरिजापर्त्यम यानी विष्णु ने और पार्वती ने ले लिया। देवेथ्यम जगती तले पुरहरा भावे समुत्मिलत, हे राजन इस प्रकार पृथ्वी तल पर शिव का अभाव दिखाई देने पर गंगा सागर में, ठीक है, गंगा सागरम्बरम, गंगा सागर में शशिकला नागाधिपा चंद्रकला आकाश में, नागाधिपा मतलब शेषनाग, क्षमातलम रसातल में सर्वज्ञता सर्वज्ञ त्वमधीश्वरगतम यानी सर्वज्ञता और अधीश्वरता, त्वम मा तु भिक्षाटनम तुम में यानी आप में आ गई है और भिक्षाटनम मेरे पास आ गया, यानी कहने का अर्थ क्या है, इस प्रकार शिव के संपूर्ण गुण बट गए। यहाँ पर कहने का अर्थ क्या है कि अर्ध मतलब आधा, दानव वैरी मतलब दानव वैरी, अर्थात क्या है, विष्णु ने और गिरिजा पर्वत यानी गिरिज पर्वत पे कौन रहता है, विष्णु ने और आधा पार्वती ने ले लिया है। शिव हस्तम यानी शिव का आधा भाग दानव वैरी यानी विष्णु ने और आधा पार्वती ने ले लिया। हे राजन इस प्रकार पृथ्वी तल पर शिव का अभाव दिखाई दिखाई देने पर देवते जगत देवते जगती तले पुरहरभावे समुन्मिलती, यानी यहाँ पर कहने का अर्थ क्या है, इस प्रकार पृथ्वी तल पर शिव का अभाव दिखाई देने पर गंगा सागर में यानी गंगा सागर बम्बर यानी गंगा सागर में शशिकला नागाधिप यानी क्या है यहाँ पर कहने का अर्थ कि चंद्रकला आकाश में, शेषनाग रसातल में, सर्वज्ञता और अधीश्वरता, ठीक है, सर्वज्ञता और अधीश्वरता आप में आ गई है और भिक्षाटन मेरे पास आ गया, तो मातु भिक्षाटनम यानी भिक्षाटन मेरे पास आ गया। तो इस तरीके से आपको इसका अर्थ लिखना है। उसके बाद अगला पैराग्राफ दिया गया है, विरल विरला स्थूला स्थारा कलाविव सज्जना मन इव मुने सर्वत्रैव प्रसन्नम भूनमा अपसरित चा ध्वांता चित्ता स्वतामवि दुर्जना ब्रजति चा निशा क्षिप लक्ष्मी रनुदामि नाविम। तो यहाँ पर श्लोक आपको संदर्भ उसी तरीके से लिखना है कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत निर्देशिका के Bhojsydarym पाठ से लिया गया है। अब यहाँ पर इसका हिंदी अर्थ समझते हैं, ठीक है।
विरल विरला स्थूल स्तारा कलावेव सज्जना, यानी कोई कोई बड़े तारे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, बड़े तारे दिखाई दे रहे हैं। मन एवं मुने सर्वत्र प्रसन्ना प्रसन्नम भुनवा, जैसे कलयुग में सज्जन यानी मुनि के मन के समान, मुनि के मन के समान आकाश सर्वत्र प्रसन्न हो गया है, आकाश सर्वत्र प्रसन्न हो गया है। जैसे सज्जनों से चित्त से दुर्जन, सज्जनों से चित्त से दुर्जन, वैसे ही अंधकार दूर हो रहा है। अपसरित चा ध्वांता चित्त सा तामेव दुर्जन ब्रजत चा निशा क्षिप लक्ष्मी नुरवादिन और रात्रि उद्योगहीनों की लक्ष्मी की तरह तेजी से भागी जा रही है। यानी कहने का अर्थ क्या है, आलसी पुरुष के धन की भांति निशा शीघ्र समाप्त हो रही है। तो यहाँ पर इसी तरीके से आपको अर्थ लिखना है कि कोई कोई बड़े यानी मोटे तारे ऐसे दिखाई दे रहे हैं जैसे कलयुग में सज्जन, ठीक है, और मुनि के मन के समान आकाश सर्वत्र प्रसन्न यानी निर्मल हो गया है। जैसे सज्जनों से चित्त से दुर्जन यानी दूर होते हैं, वैसे ही अंधकार दूर हो रहा है तथा रात्रि उद्योगहीनों के लक्ष्मी की तरह तेजी से भागी जा रही है। यानी करते का अर्थ है कि कहने का अर्थ, अर्थ है कि आलसी पुरुष के धन की भांति निशा शीघ्र समाप्त हो रही है। इसी तरीके से आपको इसका अर्थ लिखना है। उसके बाद अगला पैराग्राफ दिया गया है। अभूत प्राची पिंगा रसपत्रिव प्राम्यम कनकम गतच्छा सचंद्रो बुद्धजन इव ग्रामदस्य क्षणम क्षीणस्तारा नृपत्य इवानु इवानुद्यम परा ना दीपा राजन्ते द्रवण रहिता नामम गुणा। तो यहाँ पर श्लोक आपको संदर्भ इसी तरीके से लिखना है। इस श्लोक का कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत निर्देशिका के Bhojsydarym नामक पाठ से लिया गया। यहाँ पर इसका हिंदी अनुवाद समझते हैं। अभूत प्राची पिंगा रसपत्रवी प्राप्यम कनक, यानी पूर्व दिशा सुवर्ण को प्राप्त कर पारे की भांति पीली हो गई है। प्राप्य कनकम गतच्छा सचंद्रे बुद्धजन एवं ग्रामस्य दस्य, और गंवारों की सभा में विद्वाजन की तरह चंद्रमा क्रांतिहीन हो गया है। क्षण क्षीण स्तारा नृपत्य एवानुबंतुरा ना दीपा रजन्ते द्रविड़ हरित्या नावेम गुड़ा, यानी यहाँ पर कहने का अर्थ है कि अधुनमी अनु अनुधमी राजाओं की तरह तारे क्षण भर में क्षीण हो गए हैं, धनहीनों के गुणों की तरह दीपक नहीं चमक रहे हैं। ठीक है, दीपा राजन्ते द्रविड़ हरन्ते गुणा, यानी क्षण भर में क्षीण हो गए हैं, धनहीनों की गुणों की तरह दीपक नहीं चमक रहे हैं। तो यहाँ पर इसका अर्थ क्या लिखना है कि पूर्व दिशा में श्रवण को प्राप्त कर, ठीक है, तो यहाँ पर क्या लिखना है, पूर्व दिशा श्रवण को प्राप्त कर पारे की भांति पीली हो गई हैं, गवारों की सभा में विद्वाजन की तरह चंद्रमा कांतिहीन हो गया है, अनुधमी राजाओं की तरह तारे क्षण भर में क्षीण हो गए हैं, धनहीनों के गुणों की तरह दीपक नहीं चमक रहे हैं। इस तरीके से आपको इसका हिंदी अर्थ अनुवाद लिखना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो जल्द आएगी।